पेड़ों पर प्रकृती निर्भर करती है। पेड़ों के गाड़ी खाना स्थेथ नियू होरिजान पब्लिक स्कूल के बच्चों ने व्रुक्षिदिंड लगा कर पेड़ों का महत्वा बताया। इस मुख्यों देश से नियू होरिजान पब्लिक स्कूल की और से जन्जागरुती व्रुक्षिद दिंड़ी निकाली गई। इस व्रुक्षिदिंडे के बारे में हमारी टीम ने स्कूल की मुख्या धापक से बाकी तो उनने बताया कि आजकल के बच्चों को पेड़ पौधर की जानकारी नहीं होती है। यही कारण है कि है साल स्कूल की और से ये कारिक्रम आईजित क्या जाता है। इस कारिक्रम का पूरा आईजियन स्कूल के बच्चों नहीं किया है, साथी दिंडी में जो संदेश लिखे गए हैं, वो भी बच्चों नहीं लिखे हैं। ऐसे जानकारी स्कूल की मुख्या दापक ने दी आपको एक सब्सक्राइब बढ़ी बात बता तो जो मुंफली होती है मुंफली काफी लोग उनको ने मुंफली फली नीचे लगती क्या उपर लगती है इसलिए हमारा प्रयावरान का अगर आपका मेरा परिसर देखोंगे तो हरी हरी जाहर देखो इसके आदमी जब अपने आ आपने घर में लगता है तो आपने घर में लगता है कम से कम तुल्सी का पेड तो भी अपने घर में लगा है लगते ले वनेज़टाती है है तो तो आपको शाने बात में अपाट को पानी ज भाती को स्वेखो पर आप यह का नोगे उस्तिया। भुलसी का पेड भी नहीं मालू हुआ तो इसलिए अभी काफी लोगों ने पेड लाया अलग लाया जिसको बनाइब कम बारे प्लान ने को बता आग इसका उपधा इसार अभी बच्चों को लेके जाएंगे सब पैरंस देखेंगे लोग देखेंगे बोलिए जिनको इंको ब यह प्लाइंट है क्योंकि अपने नाकूर में पूरा जंगल जंगल है पेड काट रहे है वहाँ पेड़ गया जंगल भचों के पॉस्टर ही लिए ने पचों है अमारे यह पेड़ प्रेटेश कुछ भी ने कर दिये कुछ भी ने पढ़ाती है जो दो करदें हैं बच्चों को बताते एक आप ऐसा करो अब देखो यह भी आप जिलन एक शब टाइपन करहा यह गुमें अगी घुट को अच्छ लंग है बच्छों को यह को ताह है अर बार पढ़ाई पढ़ाई बोलतो एक दिन इसा ओना चे कुछ अबार एक गंपर्दी क सब्सक्राइब प्रमुक अधिति के रूप में उपस्देद जोया शेख से भी हमारी टीप ने बात की इस पहल के बारे में बोलते वे उन्होंने कहा कि पर्यावर्ण की और किसी का ध्यान नहीं है इस और ध्यान देकर अपने घर पर पेट लगाना चाहिए साथ ही ये सीख अपने बच्चों को भी देनी चाहिए कि पेट लगाने से हमें ऑक्सिजन मिलता है ऐसी कारन स्कूल का ये उपकम सरानिया है पर्यावर्ण के बारे में बात करते हैं जोया शेक नी कहा कि सभी और पेट नहीं लगाये जाते हैं उन्होंने कहा कि अगर 100 पेट कटे जाते हैं तो इसकी तुल्ण में 1000 पेट लगाना चाहिए जी हाँ बिलकुल लगती है अभी आप अगर शायद आसपास अगर अपने नागपूर में अगर आसपास देखते हैं तो मुझे असा लगता है कि इतने सारे पेड़ कटे हैं लेकिन उसके बदले में ट्री प्लांटेशन नहीं हुआ है अगर सो प्लांट अगर कट रहे तो हम में उसके एविज में कम से कम हजा प्लांटेशन तो करना चाहिए तो अफकॉस यह हो रहा है तो यह बहुत अच्छी पहल है इनकी कि आज उन्होंने बच्चों के तुरू और आप देख सकते हैं कितने सारे पोस्टर्स हैं उनके तुरू बता रहे हैं कि इन्वार्मेंट क साफ सुत्रा क्लीन रखना है ग्रीनरी रखनी है विकॉस अगर आप इन्वार्मेंट के साथ खिलवार करेंगे बारिश का प्रॉब्लम आएगा अभी आप जो देख रहे हैं कहीं न कहीं हमारे भारत वर्ष में अगर कहीं न कहीं जो मौसम में चेंजे सुए हैं तो कहीं न प्लांटेशन की वज़े से हुआ है क्योंकि पॉल्यूशन इतना बढ़ गया है कि पॉल्यूशन को कैसे करेंगे तो अफकॉस ये एक अच्छी पहल है कि हम लोग ने ट्री प्लांटेशन करना चाहिए और सबने करना चाहिए अगर सेलिब्रिटी की भी बात करें तो हर सेल अच्छा रखना चाहिए साथी अपनी आसपास का परिसर हर्याली रखना चाहिए साथी उन्होंने कहा कि न्यू होरिजॉन स्कूल की तरह देश की सभी स्कूल ने ये पहल करनी चाहिए साल में एक बार आता है इन्वार्मेंट दे लिकिन हमने बारा महने तीन सो पैसेट दिन हमें ये ट्री प्लांटेशन करना चाहिए हर बार थांक्यू इस व्रुक्षे देंडी में बच्चे विवेत वेश बुशा में दिखाए दे कोई साड़ी पहन कर तो कोई बार करी वे शेक बान से की रिपोट